चैन साब से समझना चाते हूं सर एक तो हम इस मुद्दे को लेकर यहां पर चर्चा कर रहे हैं कि साब पहले FIR डर्ज की गई उसमें बाबा का नाम नहीं अब SIT की रिपोर्ट आ गई है सर इसमें भी बाबा के नाम का दूर दूर तक जिक्र नहीं और यह इसलिए खल रहा है क्योंकि जो चश्मदीद हैं SIT ने भी जिनके बायान दर्ज कियें वो सर कैमरे पर आकर ओन रिकॉर्ड यह कह रहे हैं कि साब मंज से बाबा ने कहा था कि जब मैं निकलूँगा तो मेरी चरन रज लीज़ेगा आपके कर्श दूर हो जाएंगे और बावजूद इसके सर SIT पूरी रिपोर्ट तयार करके सौब देती है मुख्य मंतरी को और एक बार रस्मन ही सही बाबा से पूछताश तक नहीं करती है सर आपको हैरानी नहीं हो रही है सर मेरा ये मानना है बाबा को तलाश किया गया था मैनपूरी आश्रम कुछ आश्रमों में पता लगाया गया था मोबाईल स्विच आउप करके देखे हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि दूरचपाल पुलिस में रहा और इसको ये सब गतीविदियां पता हैं पुलिस की कि किस प्रकार से पुलिस तलाश करती है इसको तलाशा गया था मुझे बताया गया है मैनपूरी आश्रम में और एक दो आश्रमों में वहां नहीं मिला और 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 भी किसी आश्रम में इसकी तूचना नहीं है ये किसी अग्यात स्थान पे है और मेरा ये भी मानना है कि जिस समय जो इन्वेस्टिगेशन टीम है जिसमें कहीं लोग हैं जब वो इस नतीजे पे आएंगे और कुछ बयान इस प्रकार के उनको जो मृतक हैं उनके और जो इंजर्ड हैं उनके परिवारी जनों के मिल जाएं गया हैं और वो चश्मदीद ये कह रहे हैं कि मन्च से बाबा ने कहा था कि चरंडरज आप मेरी लोगे तो आपके कश्दूर हो जाएंगे उनके बयानों का कोई मतलब नहीं है सिर्फ जो जखमी है उनके बया या जो मृतकों के परिवार जने उनके बयान आप यह कह रहा ह मुझे मुझे जो बताया गया वो यह है कि जैसे एलेक्शन की रैली होती है कोई नेता आया इस पीश दी चला गया अगर उसके जाने के बाद कोई भगदर मच जाए कुछ लोग कुछ में हो जाएं तो आप उसकी एकाउंटिबिलिटी नहीं कर सकते जब तक कि उसने कुछ चैसा ना कहा हो तो सब्सक्रामा कर जैसे को बता रही है ना यहां तो चैश्मदीद क्यामेरे बाइरा कर यह बता रहे है कि बाबाने मंच से लोग गैंगे तो कश्ध दूर हो जाएंगे और जारे होई एक हफते में पूरी रिपोर्ट जमा करके दे रही है और एक बार बाबा से पुछताश तक नहीं कर रही है और आप यह कह रहे हैं कि आपके पास यह जानकारी है कि साब कोशिश की जा रही है पर उसका अता पता नहीं चल रहा है अरे अगर अता पता नहीं चल रहा है सर तो फिर उसको फरार घोशित किया जाए उस पर पांडर डिकलेर किया जा सके जुत्ते की इसको भगोडा डिकलेर किया जा सके और इसकी पकड़ दकड़ की जाए जो एकाउंटिबिलिटी फिक्स की गई है SDM की CEO की इंस्पेक्टर अने की वो सही की गई है ये भी बताया गया है कि जो भीड़ बढ़ रही थी तो इसकी कोई सूचना इन्होंने SDM CEO ने Senior Most Officers को नहीं दी थी और फोर्स की अतरिक फोर्स की मांग नहीं की थी ट्रैफिक पुलिस नहीं मांगी थी जो भी व्यवस्ताएं और करनी थी इन एडिशन जो इन्होंने फोर्स मांगा था इंस्पेक्टर सिकंदरा राओ ने वो इनको उपलब करा दिया गया था जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर ढाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गौन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे